नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं राष्ट्रीय डाक दिवस 2021। वर्ल्ड पोस्ट डे क्यों मनाया जाता है, डाक दिवस का इतिहास क्या है, मतलब इसका हिस्ट्री क्या है, क्यों मनाया जाता है, कब मनाया जाता है, पूरे डिटेल्स में मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। वर्ल्ड पोस्ट ऑफिस डे हर साल 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। डाक दिवस या पोस्ट डे दुनिया भर में बड़े ही उत्सव के साथ मनाया जाता है। डाक विभाग दशकों तक देशों के अंदर ही नहीं बल्कि एक देश से दूसरे देश तक सूचना पहुंचाने का सर्वाधिक विश्वसनीय, सुगम और सस्ता साधन रहा है। वर्ल्ड पोस्ट डे का मकसद आम आदमी और कारोबारियों को रोजमर्रा के जीवन समेत देश के सामाजिक और आर्थिक विकास में डाक क्षेत्र के योगदान के बारे में जागरूकता पैदा करना। क्यों मनाया जाता है world post day? World post day दुनिया भर में हर साल 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड पोस्ट डे मनाने का मकसद होता है लोगों को डाक सेवाओं और डाक विभाग के बारे में जागरूक करना। वर्ल्ड पोस्ट डे का इतिहास वर्ष 1874 में इसी दिन यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन यानी यूपीयू का गठन करने के लिए स्विट्जरलैंड की राजधानी बॉन में 22 देशों ने एक समझौता पर हस्ताक्षर किए थे। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में टोक्यो जापान में आयोजित सम्मेलन में विश्व डाक दिवस के रूप में इसी दिन को चयन किए जाने की घोषणा की गई। 1 जुलाई 1876 को भारत यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का सदस्य बनने वाला भारत का पहला एशियाई देश था। जनसंख्या और अंतर्राष्ट्रीय मेल ट्रैफिक के आधार पर भारत शुरू से ही प्रथम श्रेणी का सदस्य रहा। संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन संयुक्त राष्ट्र की एक विशिष्ट एजेंसी बन गई। तो दोस्तों आपको हम बताएं कि राष्ट्रीय डाक दिवस कब मनाया जाता है, वर्ल्ड पोस्ट डे क्यों मनाया जाता है, डाक दिवस का इतिहास क्या है। यदि आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।